हेलो, आज kaushik kitchen में मैं आपको साबूदाने और सवा के चावल का vada बनाना सिखाऊंगी, जिसे आप Janmashtami व्रत स्पेशल पर अपने घर पर आसान तरीके से बना सकते हो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन करें। तो चलिए व्रत के बड़े बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले एक कटोरी साबूदाना जार के अंदर डाल लेंगे। हमने व्रत स्पेशल वीडियो बनाई है, इसलिए हम एक कटोरी सवा के चावल भी इसके अंदर डाल लेंगे। ग्राइंड करने के बाद हमारा साबूदाना कुछ इस तरीके का हो जाएगा। हमने इसे ज़्यादा बारीक नहीं किया क्योंकि हमें कुरकुरे vada रखने हैं। अब हम चार आलूओं को मोटा मोटा कद्दूकस कर लेंगे। हमने इस तरीके से कस लिया है। हमने तीन से चार बार पानी से इसे अच्छी तरह से धो लिया है। अब हम इसे अच्छी तरह से हाथों से निचोड़ लेंगे। अब हम एक बाउल के अंदर सारे कसे हुए आलू डाल लेंगे। अब हम इसके अंदर पिसा हुआ साबूदाना और अपने चावल डाल लेंगे। अब हम इसके अंदर स्वाद के लिए थोड़ी काली मिर्च भी डाल लेंगे। हमने इसके अंदर सेंधे नमक का इस्तेमाल किया है क्योंकि ये व्रत स्पेशल बनाया है। अब हम इसके अंदर दही डालकर अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब हमने कढ़ाई के अंदर तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। अब हम अपने बैटर की इस तरह से बॉल बनाकर फ्राई कर लेंगे। हमें इन्हें तीन से चार मिनट तक पकाना है। कुछ देर बाद आप देख सकते हो हमारे वड़े तैयार होने वाले हैं। आप देख सकते हो हमारे वड़े कितने क्रंची और तैयार हो चुके हैं। अब हम इन्हें एक प्लेट के अंदर निकाल लेंगे। अब आप देख सकते हो हमारे vada कितने ज़्यादा क्रंची बने हैं। अब आप देख सकते हो हम थोड़ी मिर्ची इस तेल के अंदर तल लेंगे। ये मिर्ची वड़ों के साथ बहुत ही अच्छी लगती हैं। आप चाहें तो इसका दही vada भी बना सकते हो। आप देख सकते हो हमने वड़ों को अच्छी तरह से दही से नहला दिया है। आप इसे एक बार बनाओगे तो बार बार बनाने का मन हो जाएगा आपका। अब हम इसके ऊपर सौंठ भी लगा लेंगे जो हमने व्रत स्पेशल में बनाई थी। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन करें।